ये अजीब से दिखने वाला आदमी कोई इंसान नहीं है, बल्कि यह एक एलियन है जो कि खुद इंसानों को बचाने के लिए धरती पे आया है। आखिर क्यों एलियन को इंसानों को बचाने के लिए धरती पे आना पड़ा, चलिए जानते हैं। अगर आप चैनल पे नहीं हैं तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। कहानी की शुरुआत मैक्सिको शहर को दिखाते हुए होती है। होटल में एक कपल बैठा हुआ है जो कि डेट पे आया हुआ है। लड़के का नाम ओलेग है, जो कि लड़की को अपने बारे में बता रहा है कि मैं आर्मी ऑफिसर हूँ और मेरे पास बहुत पैसा है, जिसे सुनकर लड़की इम्प्रेस हो जाती है। दोनों शादी करने की सोचते हैं। तभी दूसरी तरफ हमें एक प्लेन दिखाया जाता है जो कि हवा में उड़ रहा होता है। तभी उस प्लेन की लाइट अपने आप ऑफ हो जाती है, जिसकी वजह से वह प्लेन नीचे गिरने लग जाता है और क्रैश हो जाता है। अब हमें पता चलता है पृथ्वी पर बिजली से चलने वाली चीज़ों ने काम करना बंद कर दिया है। सारी लाइट धीरे धीरे बंद हो गई है, जिससे पूरी दुनिया में अंधेरा छा गया है, यानी कि पूरी अर्थ ब्लैकआउट हो गई है। लेकिन पृथ्वी के बहुत कम हिस्से में अभी भी लाइट मौजूद है, जिसमें मॉस्को शहर शामिल है। मॉस्को शहर के न्यूज़ चैनल पर बताया जा रहा होता है कि हमारा कनेक्शन दूसरे शहरों से कट गया है, जिसकी वजह से हमें नहीं पता चल पा रहा है कि बाहर के देशों में क्या चल रहा है। ओलेग भी ये खबर देख रहा होता है, जिससे ओलेग को ये लगता है कि यह कोई टेररिस्ट अटैक है। जिन जिन जगहों पर लाइट नहीं थी, गवर्नमेंट ने उन जगहों का नाम ब्लैकआउट एरिया रख दिया था। साथ में ही ब्लैकआउट एरिया में क्या हो रहा है ये जानने के लिए गवर्नमेंट ने उन एरियो में ड्रोन कैमरा भी भेज देते हैं। लेकिन जैसे ही ड्रोन ब्लैकआउट एरिया में एंटर करते हैं तो वो पता नहीं कहाँ डिसअपीयर हो जाते हैं। अब गवर्नमेंट सोल्जर्स को ब्लैकआउट एरिया में भेजने का फैसला करती है। जैसे ही सोल्जर ब्लैकआउट एरिया में पहुंचते हैं तो उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती है, क्योंकि जब ब्लैकआउट हुआ तो उस जगह पे जो भी लिविंग बींग्स यानी कि जिंदा चीज़ें थी वो ऑटोमेटिक मर गई थी, सिर्फ लाशें ही होती है वहाँ पर। सोल्जर उस जगह का मुआयना कर रहे होते हैं, तभी एक सोल्जर पर एक आदमी हमला कर देता है। वो सोल्जर को बुरी तरह से घायल करके वहाँ से बहुत तेज़ी से भाग जाता है। दूसरे सोल्जर उस पर गोली चलाते हैं, लेकिन उसको गोलियों का कुछ भी असर नहीं
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
होता। यह देख दूसरे सोल्जर समझ जाते हैं कि यह कोई आम इंसान नहीं है। सोल्जर्स को महसूस हो गया था कि यह जगह बहुत ही डेंजरस है। अब एक महीना गुजर गया था, हालात में अभी भी कोई सुधार नहीं हुआ था। इंसान ऊपर वाले से प्रार्थना कर रहे थे कि जल्दी ही सब ठीक हो जाए। अब हम ओलेग को देखते हैं, जिसको आर्मी की तरफ से एक चिट्ठी आती है, जिसमें उसे बताया जाता है कि आपको ब्लैकआउट एरिया में जाना होगा, तो वो मिशन के लिए निकल जाता है।
अब कैप्टन सभी सोल्जर्स को बताती है कि blackout एरिया में हमें जो भी लाशें मिली थी उन सबको लैब में टेस्ट करने के लिए हमने भेजा था, जिसका रिजल्ट ये आया कि उन सभी की मौत जहर की वजह से हुई है। यह जहर उनको किसी ने नहीं दिया, बल्कि ये जहर उनके शरीर ने खुद पैदा किया है। अब रात होते ही सोल्जर्स की टीम blackout एरिया जाने के लिए निकल जाती है। तभी ओलेग को वही लेडी दिखाई देती है जिसके साथ वो थोड़े दिन पहले डेट पे गया था। ये लड़की प्रोफेशन से डॉक्टर है और ये भी मिशन में जा रही होती है। तभी अलार्म बजने लगता है। सारे सोल्जर अपनी पोजीशन पे आकर जंगल की तरफ गन पॉइंट कर लेते हैं। कैप्टन उन्हें बताती है कि जंगल की तरफ से उन पर हमला होने वाला है, जिनका साइज बहुत बड़ा है। तभी सोल्जर्स पर हमला हो जाता है और सोल्जर्स भी कंटिन्यू गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं। सुबह होती है तो हमें पता चलता है कि काफ़ी सोल्जर्स मारे गए हैं और जिन चीज़ों ने उन पर अटैक किया था वो जंगली भालू थे। उनको ये समझ नहीं आता कि आखिर भालुओं ने उन पर अटैक किया क्यों, क्योंकि भालू कभी भी ऐसे अटैक नहीं करते। ओलेग इस हमले में जख्मी हो गया था तो उसकी फ्रेंड उसका ट्रीटमेंट करती है। दूसरी तरफ एक हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है। इस हॉस्पिटल में एक मरीज एडमिट है जिसकी अचानक तबीयत खराब होने लगती है। जब से blackout हुआ था तब से उसके साथ अजीब चीजें हो रही थी। उसे एक आदमी दिखाई देता है जो अपना मुंह ढक कर रखता है और उसके सर पर बाल नहीं है। तभी उसकी आंखें खुलती है तो उसके सामने एक लड़का बैठा हुआ था जो कि उसको ये बोलता है, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, तुम्हें बहुत ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ। ये जो सब हो रहा है वो अजीब तरह की लहरों की वजह से हो रहा है। पहली लहर में बिजली से चलने वाली सारी चीज़ें खराब हो गई। दूसरी लहर में जंगली जानवरों ने अपना दिमागी संतुलन खो दिया। तीसरी लहर में वो इंसानों को गुड्डे गुड़ियाओं की तरह इस्तेमाल करेगा। वो इंसानों को अपने कंट्रोल में करके दूसरे इंसानों से लड़वाएगा। लेकिन उस बीमार लड़के को कुछ समझ नहीं आ रहा था तो वो गार्ड्स को बुला लेता है और कहता है, इस लड़के को बाहर निकालो। लेकिन गार्ड्स को वहां पर कोई भी लड़का नहीं दिखाई देता, जिससे दोस्तों हमें ये समझ आता है ये बीमार लड़का दूसरे लड़के से दिमागी तौर से बात कर रहा था। अब आर्मी वाले सोल्जर्स का अलग अलग ग्रुप बनाकर उन्हें blackout एरिया में भेज देते हैं। blackout एरिया की हालत बहुत ख़राब होती है। ब्रिज टूटे हुए हैं और बिल्डिंग्स की कंडीशन ऐसी है मानो कि इस बिल्डिंग के बीच में से गोडजिला निकल कर चला गया हो। अब एक आर्मी ग्रुप को दिखाते हैं जिनके साथ एक रिपोर्टर भी होती है जो कि एक एरिया की छानबीन कर रहे होते हैं। काफ़ी दिन छानबीन करने के बाद उन्हें वहाँ कोई भी इंसान नहीं मिलता। दूसरी तरफ हमें वही बीमार लड़का दिखाया जाता है जो कि एक जगह पे बैठा हुआ था। तभी उससे मिलने एक आदमी आता है। वो आदमी अपना नाम आईडी बताता है। तभी वो आदमी अपना चेहरा दिखाता है। इस आदमी का मुंह इंसानों से काफ़ी अलग होता है। वो बताता है, मैं इंसान नहीं हूँ, बल्कि इंसानों की तरह दिखने वाला एक एलियन हूँ।
अब एलियन उस लड़के को बताता है कि तुम्हारे इस धरती को कोई हड़पना चाहता है, जो कि कोई और नहीं मेरी तरह दिखने वाला मेरा भाई है। एलियन ये भी बताता है जब Blackout हुआ था तो तुम Blackout एरिया और लाइट एरिया के बीच में थे, जिसकी वजह से मैं तुम्हें कांटेक्ट कर पा रहा था। इतनी देर में वहां कैप्टन आ जाती है और उस एलियन पे गन तान देती है, लेकिन आईडी अपनी सुपर पावर से कैप्टन पे ही उनके सोल्जर से गन तनवा देता है, जिससे कैप्टन को ये रियलाइज होता है ये कोई सुपर पावर है। अब आईडी कैप्टन को कहता है तुम लोगों को अगर कोई बचा सकता है तो वो मैं खुद हूँ, तो मुझे ध्यान से सुनो।
आईडी कैप्टन को बताता है कि हमारे प्लेनेट का सूरज ख़त्म होने वाला है, इसलिए हमारे को नए प्लेनेट की ज़रूरत है। हमारे लोगों ने आपके प्लेनेट को चुना, इसलिए हमारे सारे लोग आपके प्लेनेट पर बसना चाहते हैं। ये प्लेनेट पहले हमारा ही था। आज से लगभग 2000 साल पहले जो ये जो पिरामिड बने थे ये हमने ही बनाए थे। मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं तो काफ़ी अच्छा हूँ, लेकिन जो मेरा भाई है वो बहुत बुरा है। वो आप सबको ख़त्म करके इस प्लेनेट को हड़प लेगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहता। अगले 48 घंटों में हमारी स्पेसशिप इस पृथ्वी पे आ जाएगी। उससे पहले मेरा भाई Blackout में जितने भी लोग हैं उन सब का इस्तेमाल करके बाकी इंसानों को मार देगा। कैप्टन उसकी बात सुन तो रही होती है, लेकिन उसको उस पर यकीन नहीं होता। दूसरी तरफ सोल्जर्स को एक जख्मी बच्चा मिलता है। सोल्जर उस बच्चे से पूछताछ कर ही रहे होते हैं, इतने में वो बच्चा चाकू निकालकर एक सोल्जर को मार देता है, जिसकी वजह से अदर सोल्जर को उसको शूट करना पड़ जाता है। अब रात हो जाती है और वो सभी लोग बाहर आ जाते हैं जो कि आईडी के भाई के वश में होते हैं। वो सभी लोग सोल्जर्स पर हमला करना शुरू कर देते हैं। सोल्जर्स अपने बचाव में उन पर हमला करना शुरू कर देते हैं। ऐसा लग रहा था जैसे यहाँ पे वर्ल्ड वॉर फोर हो रहा हो। सोल्जर्स की तादाद कम होने की वजह से सोल्जर्स हार रहे होते हैं, तो वो अपने बचाव में एक फ्लेयर गन यूज़ करते हैं ताकि उनको मदद मिल सके। फ्लेयर गन की लाइट देख के आर्मी वाले कैप्टन से कांटेक्ट करते हैं। अब कैप्टन को आईडी की बात पे यकीन होना शुरू हो जाता है। कैप्टन आईडी की मदद लेने के लिए तैयार हो जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि गिने चुने सोल्जर्स ही बच रहे हैं। दूसरी तरफ हम आईडी को देखते हैं जो कि उस बीमार लड़के की मदद से अपने भाई को ढूंढ रहा होता है। एंड फाइनली उसको वो लोकेशन मिल जाती है जहाँ से उसका भाई Blackout के पीपल्स को कंट्रोल कर रहा था। अब कैप्टन आईडी के साथ उसी लोकेशन पे निकल जाती है, क्योंकि आईडी के भाई ने उस सुपर पावर वाले लड़के को देख लिया था, इसलिए वो उसको मरवाने के लिए काफ़ी सारी मिसाइल्स वहाँ पर भेज देता है और देखते के साथ ही पूरा आर्मी बेस तबाह हो जाता है। ये देख के कैप्टन आईडी के ऊपर गन तान देती है। जवाब में आईडी कैप्टन को बताता है कि हम ही लोग हैं जो इस पृथ्वी को बचा सकते हैं।
अगले दिन ओलेग को उसका साथी और रिपोर्टर मिल जाते हैं। उनको देख के ओलेग काफ़ी खुश हो जाता है। देखते देखते कैप्टन भी वहां पर आ जाती है और ये सभी लोग अब उस लोकेशन के लिए निकल जाते हैं जहाँ पे आईडी का भाई होता है। थोड़ा आगे जाके वही लोग इनको मिल जाते हैं जिनको आईडी का भाई कंट्रोल कर रहा था। कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं जो अप, जो अपने ऊपर बम बांधकर इनके ऊपर कूद जाते हैं, लेकिन सोल्जर्स बिल्कुल भी नहीं रुकते। आखिरकार वो उस लोकेशन पे पहुंच जाते हैं। अब आईडी सोल्जर्स के साथ छत पे जाना शुरू कर देता है एंड फाइनली आईडी का भाई सबके सामने आ जाता है। ओलेग का दोस्त जैसे ही उसके भाई को मारने के लिए जाता है वो उसको उठाकर छत से फेंक देता है। अब आईडी और उसके भाई में फाइट शुरू हो जाती है। वह दोनों एक दूसरे को काफ़ी टक्कर दे रहे थे। जैसे ही वो एक दूसरे को मुक्का मारते उनके हाथों से चिंगारी निकलती थी, मानो कि जैसे दिवाली बन रही हो। वहीं बिल्डिंग के नीचे गिने चुने सोल्जर्स उन लोगों से फाइट कर रहे थे जो कि आईडी के भाई के वश में थे। अब आईडी अपने भाई के सीने पे मुक्का मारता है और उसका दिल यानी कि नैनो चिप निकाल लेता है। अब जल्दी से ओलेग उसके दिल में बम डाल देता है जिससे उसकी ऑन the spot death हो जाती है। अब अपने भाई को मार के आईडी को सभी लोगों का कंट्रोल मिल गया था जो कि उसके भाई के कंट्रोल में थे। आईडी उन सभी लोगों को मार देता है। अब वो लोग जो वहां पर थे वो जंग जीत तो गए थे, लेकिन उनको जरा सी भी खुशी नहीं थी, क्योंकि जैसे ही वो बिल्डिंग के नीचे देखते हैं लाखों करोड़ों की तादाद में लोग मरे हुए पड़े हुए थे। आईडी उन सभी लोगों को बताता है कि इंसान के अंदर प्रेम भावना जैसी कोई भी चीज नहीं है। इसी वजह से मेरा भाई तुम सबको कंट्रोल करना चाहता था और ये पृथ्वी हड़पना चाहता था। तुम लोग बहुत खुदगर्ज हो। आईडी उन सभी लोगों को बताता है कि मैं तुम लोगों की मदद इसलिए करना चाहता था ताकि तुम सब लोग मुझको भगवान के रूप में पूजो। अब एक लड़का आईडी से पूछता है कि अगर तुम्हें ये सब पहले से ही पता था तो तुमने ये सब रोकने की कोशिश क्यों नहीं की? तो आईडी जवाब देता है, अगर ये सब नहीं होता तो तुम्हें मौत का डर कैसे होता और तुम लोग मेरी बात का यकीन नहीं करते। आईडी उन सबको ये भी कहता है कि इतने सारे लोग मर गए तो क्या हुआ, गिनती के तुम ही लोग बहुत हो इस अर्थ पे पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए। यह सुन के ओलेग की दोस्त भड़क जाती है और उस पर गन तान देती है। तभी ओलेग अपनी दोस्त को कहता है कि इनके जैसे और भी आ रहे हैं, अगर तुम इसको मार दोगी तो उन सबको कैसे कंट्रोल कर पाओगी। तभी पीछे खड़ा हुआ लड़का आईडी पर चाकू से हमला कर देता है, लेकिन ये बात आईडी को पहले से पता थी तो वो चाकू सीधा कैप्टन के पेट में जाके घुस जाता है। ये देख ओलेग को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो आईडी को मारने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है उसका साथी उसको रोक लेता है। अब उन दोनों की लड़ाई हो जाती है। अब ओलेग को भ्रम में करने के लिए आईडी उसके फादर का रूप अपना लेता है, लेकिन पीछे खड़े हुए लड़के को आईडी का असली रूप पता होता है तो वो उसको लेके छत से कूद जाता है। इस तरह से आईडी की भी मौत हो जाती है। पलक झपकते ही एलियन की शिप वहां पर आ जाती है। अब इन गिने चुने लोगों को ही उन एलियंस का सामना करना पड़ेगा। स्पेसशिप का दरवाज़ा खुलता है, लेकिन अंदर से कोई भी नहीं आता।
तो ये देखने के लिए वो सभी लोग अंदर की ओर चले जाते हैं। अंदर जाके वो ये देखते हैं कि अंदर एलियंस के काफ़ी सारे चेम्बर्स हैं। अब एलियन के चेम्बर्स में से एक लिक्विड निकलना शुरू हो जाता है। यह एलियन की ऑक्सीजन है। अब ओलेग सारे ऑक्सीजन को काट देता है और जो एलियन होते हैं वो चेम्बर में ही मर जाते हैं। दूसरी तरफ उनको एक छोटे चेम्बर भी दिखाई देते हैं जिसमें एलियंस के छोटे छोटे बच्चे होते हैं, लेकिन वो सब छोटे बच्चों का चेम्बर का ऑक्सीजन नहीं काटते, जिसकी वजह से चेम्बर से बच्चे बाहर आ जाते हैं। हालांकि वो होते तो बच्चे ही हैं, इसलिए उनको उनसे कोई खतरा नहीं होता। और फिल्म का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो comment में बताइए और आगे की आने वाली और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।